कांग्रेस के भारत बंद में नहीं मिला कोई असर देश भर में डीजल, पेट्रोल, रसोई, गैस, बे, रोजगारी और जी एस्टी की बढ़ती दरों को लेकर आज कांग्रेस ने भारत बंद करने करके इंद्र सरकार से बढ़ती कीमतों को कम करने की मांग की है जिसके लिए म मिल रहा है, सभी का स्योग मिल रहा है, कांग्रेस का र्याकरता शहर भर में पेट्रोल पंप और बाजार को बंद कर भारत बंद को सफल कराने में लगे हैं, सुबह से ही मत्वरा में कांग्रेस के नेताओं ने सभी व्यापारियों से मंगाई को कम करने के उनके इस आंदोल में भाग ले रही है वही शहर में जगए जगए पुलिस बल तैनात किया गया है ताकि किसी भी हिंसात मत घर्टना को रोका जा सके और जन्ता में भी कोई मपॉल ना भिगड़ पाए कांग्रेस के सभी काया करता और निताओं ने सड़क पर उतर कर जन्ता से बंदी की अपील कर पूर्ण बंद का आभान किया है स्मृति रानी सुष्मा स्वराज और मोदी जी मौन क्यों है पूर्ण सी एल्पी लीडर प्रदीद माथूर ने कहा कि आज भारत बंद में अपार्स योग हमें व्या पारियों के साथ साथ जन्ता का भी मिल रहा है डीजल और पेट्रोल के साथ साथ गैस सीलेंडर के गाम साथवे आसमान पर पहुंच गए है स्मृति रानी सुष्मा स्वराज और मोदी जी मौन क्यों है जंता त्राही त्राही कर रही है आज आज आप लोगों को बंद कॉल किया गया है किससे इस इसको चपल देखिए अपार सपलता हमारे बैपारी सब हम लोगों को समर्चन दे रहे हैं एक तरब से मत्रा के मजार बंद है आज सुखा हलवाईयों ने अपनी दुकान नी खोली भटी नहीं चलाई सारे प्रतिष्ठान अच्छी तरह से बंद है सब्का व्यापक समर्चन मिल रहा है डीजल की दाम इतने बढ़ गए लोगों के सिर्थे पानी निकल चुका है और गयस सिलेंडर बिल्कुल साथ में अस्मान के पहुच रहे हैं आम जन्ता द्रस्त है आज तो सफल बंद इसलिए कि चायवालों ने भी अपनी दुकाने बंद रख किये और हम उन्हें अनुर्वत करते हैं कि जैसा हाई कमेंड कि सुबह से लेके शाम को चार वहीं तक प्रतिशान के लिए द्यार है मोधी सरकार से सब तरस्त हो चुके हैं इनकी इस्विती रानी जी सुश्वा सुराज जी और इनके बड़े नेता मौन क्यों है मोधी जी मौन क्यों है आप रुपे की जो डॉलर के मुकाबले में दाम बिल्कुल घड़ चुके हैं और आपका जो जो रिजर्व है फंट्स का रिजर्व है रिपियाई का और देश का जो है वो सब खतम हो गया है और देश रेसेशन की तरफ जा रहा है खत्री की घंटी बच चुकी है मोधी जी अब आपके दिन पूरे हो रहे हैं चुकी है